Hey friends, welcome back to Vides Yatra channel. मैं हूं मयूरी। आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ, जब भी किसी को ओवरसीज़ में पढ़ने के लिए जाना होता है तो study gap का प्रॉब्लम आता है, तो वो क्या होता है उसके बारे में आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सो, हम बात कर रहे हैं study gap के बारे में। Study gap मोस्ट प्रोबेबली बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम होता है। फॉर एग्जांपल मैं आपको बताती हूँ कि जैसे आ, हमारे इंडिया में ऐसा होता है कि बहुत सारे ऐसे भी कपल्स होते हैं और ऐसे students होते हैं जिनको आउट ऑफ इंडिया सेटल होना होता है, लेकिन वो आ, उनका जो स्टडी का जो गैप होता है उसकी वजह से सेटल नहीं हो पाते। तो study gap जैसे कि आपका एजुकेशन कंप्लीट हो गया और उसके बाद एक या दो साल आपने जॉब की और पाँच या छः साल का आपके पास गैप रह गया और उसके बाद आप अप्लाई कर रहे हो कोई भी कंट्री में एजुकेशन के लिए या फिर कोई भी कंट्री में जाने के लिए अप्लाई कर रहे हो फॉर Experience बेस के लिए, एजुकेशन बेस के लिए है। यहाँ पे जो पाँच या छः साल का गैप होता है वो गैप किस तरह से काउंट होता है और गैप को आप किस तरह से जस्टिफाइड करते हो वो ही हम डिस्कस करने वाले हैं। तो मैं आपको एग्जाम्पल से समझाती हूँ। सबसे पहले कि फॉर एग्जांपल कोई एक बंदी आईटी की है, आईटी में उसने तीन साल का ग्रेजुएशन कंप्लीट किया, उसके बाद उसका जो भी पर्सनल इशू की वजह से उसने उसका करियर कंटिन्यू नहीं किया। सो आईटी का एजुकेशन उसके पास रहा, लेकिन छः साल बाद अगर वो स्टडी के लिए अब्रोड जाना चाहते हैं तो ये जो छः साल की गैप होती है वो गैप काउंट होती है बिकॉज ऑफ उनके पास सिर्फ एजुकेशन है, Experience नहीं है, तो ये study gap में काउंट होता है। पर अगर आपने तीन साल एजुकेशन के बाद चार या पाँच साल जॉब की है आईटी के अंदर कोई और सेगमेंट के अंदर, पर उसके बाद आपको कोई और सब्जेक्ट लेके जाना है या फिर आईटी रिलेटेड कोई और फील्ड में जाना है, तो उसको आप study gap या फिर गैप नहीं बता सकते बिकॉज ऑफ उनका जो बैकग्राउंड है वो सेम ही बैकग्राउंड है, वो अलग अलग बैकग्राउंड नहीं है, तो ये गैप में नहीं होता है। बहुत सारे स्टूडेंट को प्रॉब्लम होता है कि इंडिया के अंदर रहते हैं, अप्लाई किया है स्टडी के लिए, लेकिन उनको जस्टिफिकेशन देना पड़ता है। तो जस्टिफिकेशन कैसे दे कि उन्होंने ये जो छः साल होते हैं या पाँच साल का गैप होता है या दस साल का होता है, इन बिटवीन उन लोगों ने कोई गवर्नमेंट एग्ज़ाम की प्रिपरेशन की है या फिर कोई और कोर्सेज़ किए हैं या फिर कोई और एक्टिविटीज़ की है, तो वो सारा उनको एक्सप्लेनेशन देना पड़ता है कि गैप का रीज़न क्या है, और एल्स उनको डॉक्यूमेंटेशन डालना पड़ेगा कि उन्होंने फॉर एग्ज़ाम्पल उनका जो एजुकेशन बैकग्राउंड है और जिसके लिए अप्लाई करते हैं, इन दोनों के बीच के अंदर के गैप में इन्होंने कौन कौन से सर्टिफिकेशन किए, कोर्सेज़ किए और कुछ भी नहीं किया है, तो फिर प्रीवियस जो पास आउट डॉक्यूमेंट होते हैं वो और जहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं वो डॉक्यूमेंट को लेके उनको जाना पड़ेगा आगे।
सो इन द लास्ट अगर आपको फाइनली अप्लाई करना है गैप के साथ स्टडी के लिए, तो उसके अंदर आपको ये दोनों रीज़न को वैलिड एक्सप्लेन करना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल कि अगर आपके पास गैप है तो गैप के अंदर आपने क्या किया वो आपके पास सॉलिड रीज़न होना चाहिए, या फिर आपके पास इन बिटवीन गैप के अंदर कुछ नहीं किया है तो आपके पास डॉक्यूमेंट प्रूफ होने चाहिए कि यहाँ से आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट हुआ है और आप इसके लिए अप्लाई कर रहे हो। तो ये दोनों चीज़ें परफेक्ट होगी तभी आपकी एप्लीकेशन एक्सेप्ट होगी फर्दर स्टडी के लिए, ताकि आपकी गैप को वो लोग जस्टिफाई कर पाए और आपको एडमिशन्स ले। सो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में इतना ही। बहुत सारे स्टूडेंट को गैप के लिए बहुत कन्फ्यूज़न था, बहुत सारे कपल्स ऐसे होते हैं कि आउट ऑफ इंडिया सेटल होना होता है लेकिन उनको गैप की वजह से वो लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमारी पढ़ाई तो पाँच साल, छः साल या दस साल पहले ख़त्म हो गई थी, तो उसके बाद हम एडमिशन ले सकते हैं, study abroad के लिए अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं। सो फ्रेंड्स, आप अप्लाई कर सकते हो, गैप को आप प्रॉपरली एक्सप्लेन कर दोगे विद द डॉक्यूमेंट और जो भी लेटर वगैरह, ईमेल, जो भी उनकी फॉर्मेलिटीज़ है वो कर सकते हो, तो उसके बाद आपको आराम से ओवरसीज़ में एडमिशन मिल जाएगा। सो, इसके रिलेटेड आपको कुछ भी क्वेरी हो या कुछ भी आपको पूछना हो तो कमेंट में ज़रूर बताना। मैं हूँ मयूरी, साइनिंग ऑफ, जय हिंद।